Welcome दोस्तों, मैं हूं Advocate Jitendra. आज के वीडियो में बताने वाला हूं कि अगर पत्नी के द्वारा या उसके मायके वालों के द्वारा पति और उसके रिश्तेदारों के ऊपर 498A का झूठा केस लगा दिया जाता है तो यहाँ पे उनको जेल नहीं होने वाली है। वो कैसे नहीं होने वाली है यही जानकारी इस वीडियो के अंदर देने वाला हूँ। उससे पहले बता दूँ, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए। मुझसे बात करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मेरे नंबर दिए गए हैं। पूरा वीडियो बिल्कुल अंत तक देखना है। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। तो दोस्तों, अक्सर ये देखा जाता है कि पत्नी के द्वारा जब पति के ऊपर 498A की FIR दर्ज करवाई जाती है तो उसके अंदर ये लिखाया जाता है कि पति और उसके रिश्तेदारों द्वारा दहेज की मांग की गई, मारपीट की गई, मानसिक रूप से प्रताड़ना दी गई। तो ये सब 99 केसों में यही लिखाया जाता है। तो यहाँ पे इन सभी के लिखवाने से ही पति और उसके रिश्तेदारों को जेल नहीं होने वाली है। वो इसलिए नहीं होने वाली है कि ये केस जब कोर्ट के अंदर जाएगा तो कोर्ट में क्या है, इन सब का एविडेंस मांगा जाएगा। एविडेंस मतलब प्रूफ, सबूत मांगा जाएगा। जब प्रूफ और सबूत पत्नी के पास में है ही नहीं, वो प्रूफ और सबूत एविडेंस दे ही नहीं सकती है कोर्ट के अंदर, क्योंकि उसके पास में है ही नहीं। उसके द्वारा जो दर्ज करवाया गया मुकदमा है वो पूरी तरह से झूठा है। तो यहाँ पे वो क्या है, एविडेंस पेश नहीं कर पाएगी। तो इस सिचुएशन में कोर्ट के द्वारा यही देखा जाएगा कि बिल्कुल यहाँ पे पत्नी के द्वारा झूठा केस दर्ज कराया गया है। तो इस सिचुएशन में पति और उसके रिश्तेदारों को जेल नहीं होगी, बल्कि पति और उसके रिश्तेदार मिलके और पत्नी और उसके मायके वाले के ऊपर ही केस करवा सकते हैं, वो भी मानहानि का 499 का केस करवा सकते हैं, जिससे उनको ही सज़ा मिलेगी। यहाँ पे पति को और पति के रिश्तेदारों को सज़ा नहीं मिलेगी, नहीं उनको जेल होने वाली है, बल्कि पत्नी और उसके मायके वालों को ही जेल होने वाली है। तो ये जानकारी आपके समझ में आ गई होगी। अभी भी कोई बात पूछनी है तो डिस्क्रिप्शन में मेरे नंबर दिए गए हैं, कॉल करके पूछ सकते हैं। फिर आगे मिलेंगे आपसे नए वीडियो नए टॉपिक साथ में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आपको शेयर भी कर देना है। धन्यवाद।